Dear friends, welcome to Dadi Maa Ki Bagiya. Friends, आज आपको दिखाएँ, ये देखिए, मैंने बहुत नर्सरियों में आजकल घूमते हैं, लेकिन पौध नहीं मिल रही है। पता नहीं इस बार क्या रीज़न है, गर्मी ज़्यादा पड़ी और सीड्स नहीं जर्मिनेशन हुए, क्या चक्कर हुआ, पौध नहीं मिल रही। तो ये मुझे नजफगढ़ की नर्सरी से पौध मिली। देखिए कितनी बेहतरीन पौध है। अभी तक जितने भी हमने गोभी और बंद गोभी लगाया है, वो सब अपने घर की ही बोई हुई सीड से लगाया। लेकिन अब मेरे पास सारे ख़त्म हो गए थे पौध, तो मैंने नर्सरी से मंगाए हैं। और ये देखिए पत्ता गोभी की है, ये देखिए ये पत्ता गोभी है और ये इसमें ब्रोकली है और ये गो, फूल गोभी है। तो इतनी सारी आज पौध आई हैं, देखो लगाते लगाते मुझे रात हो जाएगी। ये देखिए कम से कम दो से प्लांट लाए हैं, तो इनको हमें लगाना था, तो मैंने दिखाया कि आपको भी दिखाया, मैंने सोचा आपको भी दिखा दें। देखिए अब ये हमारे सेकंड सेशन समझ लीजिए, या एक बार की मेरी फसल पूरी तैयार हो गई है और ये दोबारा मैंने डालना शुरू किया है, तो ये मेरी मिलेगी मुझे जनवरी तक। और जो अभी हमने अगस्त में लगाई थी, सितंबर में, वो मुझे गोभी रोज़ाना हार्वेस्टिंग के लिए मिल रही है। और देखिए उसके साथ साथ में ये मैंने आलू लगा मंगाए हैं, ये देखिए आलू भी लगाना है। और ये सालू, सारे आलू अंकुरित हैं, ये देखिए इस तरह से इसमें देखा आपने अंकुर निकल रहे हैं, तो ये अंकुरित आलू भी मुझे लगाना है। और इसके साथ साथ में मैं थोड़ा सा ये पत्ता गोभी जो है कैबिज का सीड भी मंगाया, ये भी डालेंगे, फिर एक बार ट्राई करेंगे। इस बार पता नहीं इस समय, पहले तो मेरा अच्छे से अगस्त में बहुत अच्छे से सारी पौध निकल आई, लेकिन इस समय मेरे पास में पौध तैयार नहीं हो रही है। रीजन नहीं मुझे समझ में आ रहा है, ज़्यादा मौसम में एकदम चेंज आया है, गर्मी पड़ती रही पड़ती रही और अचानक थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ, इसलिए नहीं निकल रही है, क्या चक्कर है। तो वो मैंने ये सारा कुछ इंतज़ाम कर रखा है, इसके लिए मैंने क्यारी भी बना रखी है, ये देखिए। और जब लगा के मैं तैयार करूँगी तब आपको दिखाऊँगी। ये तैयार क्यारी मैंने कई दिन से बना के छोड़ दी है, इसमें हम पत्ता गोभी अभी लगाने जा रहे हैं और बहुत सी हम क्यारियाँ खाली कर रहे हैं। वैसे मेरे पास में गोभी इस समय हार्वेस्टिंग के लिए बहुत खड़ा है, लेकिन थोड़ा सा सोच एक दिन में कितना हार्वेस्ट किया जाए, सुबह भी करते शाम को भी करते। देखिए तीन गोभी अभी मैंने हार्वेस्टिंग करके रखे हुए हैं। तो मेरा जो पहली बार हमने लगाए थे वो तो हमारे गोभी सभी लगभग तैयार हो गए और हम रोज़ हार्वेस्टिंग कर रहे हैं। और आज मैंने जब और भी करनी है जिससे मुझे कुछ प्लांट ये ग्रो बैग खाली मिले। ये देखिए मेरे सारे गोभी तैयार हो रहे हैं। इधर को इधर की क्यारी देखिए, ये देखिए गोभी हार्वेस्टिंग के लिए लगा हुआ है, ये बड़े बड़े गोभी लगे हुए हैं, ये इधर सब तैयार हो रहे हैं हार्वेस्टिंग के लिए। और इधर नई, ये देखिए, ये गोभी सारा मेरा पूरी क्यारी गोभी की, ये पहले की है, ये मैंने अगस्त और सितंबर में लगाई थी, वो है। और ये देखिए मैंने अक्टूबर में लगाई थी, तो ये भी देखिए तैयार हो रही है। और इसके बाद में ये नवंबर फ़र्स्ट वीक में हम फिर लगा रहे हैं, ये मेरी जनवरी फरवरी तक चलेगी। ये देखिए मेरे यहाँ गोभी तो इतना तैयार हो रहा है, ये देखिए ये सब। अब हार्वेस्टिंग आज कितनी की जाए, कितना खाया जाए, सुबह भी कर लेंगे शाम को भी, तो इस तरह से मेरे गोभी इस तरह चल भी रहे और मैं नया भी लगाने जा रही हूँ। तो जब लगा के पूरा गोभी तैयार करूँगी उसका वीडियो बना के आपको ज़रूर दिखाऊँगी। आज मुझे पौध दिखानी थी और ये जो हमने गमले खाली किए इनकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये दिखाना था। तो अगर मेरे ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब तो ज़रूर ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।